Excel 2010 Excel 2010 introduction.
Microsoft Excel एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए आप मालूमात को स्टोर, ऑर्गेनाइज और एनालाइज यानी डेटा का तजज़िया कर सकते हैं। स्प्रेडशीट को सीखने से पहले या उसमें काम शुरू करने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि स्प्रेडशीट का मतलब क्या है और इससे क्या काम किया जा सकता है। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि स्प्रेडशीट Computer Technology का हिस्सा नहीं है, बल्कि इसकी ज़रूरत उसी वक्त शुरू हो गई थी जब लोगों ने हिसाब किताब करना शुरू किया था। वो अलग बात है कि स्प्रेडशीट की ज़रूरतों को Computer सॉफ्टवेयर ने ज़्यादा बेहतर तरीके से पूरा किया।
स्प्रेडशीट में स्प्रेड का लफ्ज़ न्यूज़पेपर से रिलेटेड है, जो कि दो पेजेस को मिलाकर इस तरह स्प्रेड करता है कि वो एक पेज नज़र आता है।
पूरे वर्ड स्प्रेडशीट का मतलब है कि अकाउंटिंग में इस्तेमाल होने वाले बुक कीपिंग लेजर को प्रेजेंट करने का फॉर्मेट।
ये लेजर इस तरह की पेपर शीट्स होती हैं जो आम पेपर साइज से दुगनी होती हैं। इन पर कैलकुलेशन मैनुअली की जाती है, जो कि काफ़ी मुश्किल और वक्त तलब है। इस तरह की मुश्किलात को Computer के इस्तेमाल ने आसान बनाया है और अब ऐसे Computer सॉफ्टवेयर मौजूद हैं जो स्प्रेडशीट के मुख्तलिफ कामों में हमारी मदद करती हैं।
स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का ताल्लुक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की किस्म से है। स्प्रेडशीट में काम करने का मतलब न्यूमेरिक डेटा को कैलकुलेट करना और उस पर मुख्तलिफ फॉर्मेट अप्लाई करना है। ये सब फीचर्स स्प्रेडशीट के बुनियादी फीचर्स हैं। इनके अलावा भी बहुत से फीचर्स हैं, लेकिन उनकी लिस्ट बहुत तवील है। आइए अब हम देखते हैं कि स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर किस तरह डेवलप हुआ।
रिचर्ड मार्सिक ने इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट का आइडिया 1961 में दिया और 1978 में डॉन ब्रिकलन ने एक इंटरैक्टिव विजिबल कैलकुलेटर का प्रोग्राम डिज़ाइन किया, जिसका नाम विजिकैल्क रखा गया।
सॉफ्टवेयर चार कॉलम्स और 20 रोज पर मुश्तमिल था, जिसका काम यूजर से डाटा लेना और उसको मैनिपुलेट करना था।
डॉन ब्रिकलन की इस ईजाद से वक्त के साथ साथ बहुत से इम्प्रूवमेंट्स आईं और स्प्रेडशीट के बहुत से डिज़ाइन बनते गए।
मार्केट में आपको मुख्तलिफ स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे, मसलन लोटस वन, टू, थ्री में मुख्तलिफ फीचर्स जैसे डेटाबेस कैपेबिलिटीज, चार्टिंग, प्लॉटिंग वगैरह मुयस्सर हैं।
इसके अलावा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में सुपरकैल्क, मल्टीप्लेन, क्वाट्रो प्रो और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वगैरह शामिल हैं।
इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर आपको चाहिए, इसका फैसला तो आप ही करेंगे, मगर ये सब आपके स्प्रेडशीट की ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं।
हमारे ऑफिसेज और घरों में जो Computer हैं, उनमें अमूमन विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल होता है और उनमें से अक्सर में आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ही इंस्टॉल्ड मिलेगा। जब हम किसी भी स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हैं तो उसकी स्क्रीन रोज और कॉलम्स में तकसीम होती है। इसमें डाटा को एंटर करने के लिए खाने बने होते हैं, जिनको हम सेल्स कहते हैं। इस शक्ल को जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, वर्कशीट कहा जाता है।
इस तरह की चंद वर्कशीट्स जब एक जगह इकट्ठी कर ली जाएं तो उन्हें स्प्रेडशीट कहते हैं।
एक स्प्रेडशीट में आप साइमल्टेनियसली तकरीबन तीन वर्कशीट्स में काम कर सकते हैं और आप इसको बढ़ा भी सकते हैं।
एक ज़रूरी बात आपको बताते चलें कि स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर को सीखने के दौरान स्प्रेडशीट और वर्कशीट के अल्फाज हम मुतरादिफ के तौर पर इस्तेमाल करेंगे।
ऑब्जेक्टिव्स। इस लेसन में आप सीखेंगे
माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का इंटरफेस,
एक्सेल का नया बैक स्टेज व्यू,
रिबन और क्विक एक्सेस बार को मॉडिफाई या तरमीम कैसे कर सकते हैं।
नई वर्कबुक कैसे बनानी है और पहले से बनी हुई वर्कबुक को कैसे खोलना है।
गेटिंग टू नो एक्सेल 2010। अब हम एक्सेल के इंटरफेस के बारे में जानते हैं।
इंटरफेस से मुराद वो पहली स्क्रीन होती है जो किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद हमारे सामने आती है।
एक्सेल 2010 का इंटरफेस 2007 के इंटरफेस से मिलता जुलता है। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पहली मर्तबा इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके लिए इसके इंटरफेस को तफसील से जानना ज़रूरी है।
माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बाकी सॉफ्टवेयर्स की तरह एक्सेल में भी रिबन और क्विक एक्सेस टूल बार मौजूद होते हैं जो आपको टाइटल बार के नीचे यहाँ नजर आ रहे हैं।
रिबन में हमारे पास file, home, insert, page layout, formulas, data, review और व्यू के टैब्स नज़र आ रहे हैं। हम बारी बारी इन टैब्स और इनमें मौजूद टूल्स को तफसील से देखेंगे।
माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के दूसरे सॉफ्टवेयर से मुख्तलिफ हमारे सामने कुछ ऑप्शंस नजर आ रही हैं, जिनमें name box, formula bar, column, row, worksheets, horizontal scroll bar, page view और जूम कंट्रोल हैं।
नेम बॉक्स। नेम बॉक्स आपको सिलेक्टेड सेल की लोकेशन और नाम बताता है। जैसे ये देखें, यहाँ हम एक सेल को सिलेक्ट करते हैं। आप देखें कि इस सेल के गिर्द एक बॉर्डर नजर आने लगा है। इस बॉर्डर को नेम बॉक्स कहा जाता है।
जैसे ही हम ये सेल सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ नेम बॉक्स में देखें, इस सेल का रेफरेंस कि वो किस रो और किस कॉलम में है लिखा हुआ आ जाता है।
मिसाल के तौर पर यहाँ हमने कॉलम बी और रो नंबर चार का सेल मुंतखब करते हैं तो नेम बॉक्स में बी फोर लिखा नजर आता है।
फार्मूला बार, ये फार्मूला बार है। इसमें आप डाटा को एंटर या एडिट करने के लिए फॉर्मूला या कोई फंक्शन लिख सकते हैं और यहाँ लिखा गया टेक्स्ट फॉर्मूला या फंक्शन सेल में अप्लाई होगा।
ये देखें, यहाँ हमने पहले सेल सी वन को सिलेक्ट किया और अब फार्मूला बार में टेक्स्ट लिखा। आप देख सकते हैं कि फार्मूला बार में लिखा गया टेक्स्ट मुंतखब करदा सेल में भी लिखा जा रहा है।
इसी तरह जब आप कोई टेक्स्ट किसी सेल में लिखें तो वो ऑटोमेटिकली फार्मूला बार में भी लिखा जाता है।
कॉलम। कॉलम मुख्तलिफ सेल्स का एक ग्रुप होता है जो एक्सेल के पेज में टॉप टू बॉटम यानी एक्सेल शीट में ऊपर से नीचे तक जाते हैं।
ये देखें, ये कॉलम ए है, ये कॉलम बी। जब आप माउस से कॉलम के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखें पूरा कॉलम सिलेक्ट हो गया, यानी इस कॉलम के तमाम सेल हॉरिजॉन्टली सिलेक्ट हो गए हैं।
रो। एक्सेल शीट में पेज के बाएं से दाएं यानी लेफ्ट टू राइट सेल्स को रो कहते हैं।
ये देखें, हमने स्क्रीन के बाएं जानिब नंबर चार पर क्लिक किया तो लेफ्ट टू राइट एक लाइन में सेल्स सिलेक्ट हो गए हैं। आप किसी भी सेल पर क्लिक करके लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं।
रिबन। रिबन में वो तमाम कमांड्स होती हैं जो आपको एक्सेल में काम के दौरान मुख्तलिफ ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए ज़रूरी होती हैं।
रिबन में मुख्तलिफ टैब्स होते हैं और हर टैब में मुख्तलिफ कमांड्स ग्रुप्स की सूरत में मौजूद होती हैं।
रिबन में आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक टैब्स और कमांड्स का इजाफा भी कर सकते हैं, जिनमें आप अपनी फेवरेट कमांड्स को ऐड कर सकते हैं।
टैब्स में मौजूद इन ग्रुप्स में आपको दाएं जानिब नीचे एक एरो नजर आएगा। इस एरो पर क्लिक करने से आपको मजीद ऑप्शंस नजर आएंगी।
वर्कशीट्स। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल वर्कबुक कहलाती है। हर वर्कबुक में एक से ज़्यादा वर्कशीट्स होती हैं, जिनको स्प्रेडशीट्स भी कहा जाता है।
जब हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वर्कबुक में तीन स्प्रेडशीट्स होती हैं जो आपको यहाँ नजर आती हैं।
ये देखें, शीट वन, शीट टू, शीट थ्री। आप इन वर्कशीट्स को रीनेम, ऐड या डिलीट कर सकते हैं।
इन शीट्स के बाएं जानिब आपको ये मुख्तलिफ एरोज नज़र आ रहे हैं। इन एरोज की बदौलत आप वर्कशीट्स को स्क्रॉल कर सकते हैं और अपनी वर्कबुक की पहली या आखिरी शीट पर जा सकते हैं।
हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। अगर आपकी वर्कबुक में ज़्यादा डेटा हो तो आप इस स्क्रॉल बार की मदद से देख सकते हैं। इस स्क्रॉल बार से आप वर्कबुक में दाएं से बाएं या बाएं से दाएं मूव कर सकते हैं।
पेज व्यू। एक्सेल में आप तीन तरीकों से स्प्रेडशीट को देख सकते हैं। यहाँ से आपको पेज व्यू के तीन बटन नजर आएंगे।
Normal view, page layout view, page break view.
Excel open करें तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारी वर्कबुक नॉर्मल व्यू में खुलती है। इसमें लातादाद सेल्स और कॉलम्स होते हैं।
Page layout view. Page layout view से आप वर्कबुक को पेजेस में ब्रेक करके देखते हैं।
पेज ब्रेक व्यू। ये व्यू आपको वर्कबुक में मौजूद स्प्रेडशीट्स का ओवरव्यू दिखाता है। ये आपके लिए पेज ब्रेक्स लगाने में मुआविन साबित होता है।
जूम कंट्रोल। इस स्लाइडर की मदद से आप अपनी स्प्रेडशीट को जूम करके देख सकते हैं और ये प्लस और माइनस के निशान आपको जूम परसेंटेज को जाहिर करते हैं। ये देखें, स्लाइड्स को मूव करने से आपकी स्प्रेडशीट भी जूम इन, जूम आउट हो रही है।
Working with your Excel environment. Ribbon and Quick Access Toolbar. Ribbon और Quick Access Toolbar में आपको एक्सेल में काम करने के लिए इस्तेमाल होने वाली कमांड्स मिलेंगी।
द रिबन. रिबन में मुख्तलिफ टैब्स होते हैं। हर टैब के अंदर कमांड्स का एक ग्रुप होता है, जैसे यहाँ आपको होम, इंसर्ट, पेज लेआउट वगैरह के टैब्स नजर आ रही हैं।
इन टैब्स के अंदर मुख्तलिफ कमांड्स के ग्रुप आपको नजर आएंगे। रिबन को आप कस्टमाइज्ड यानी अपनी मर्जी से अरेंज कर सकते हैं।
टू कस्टमाइज द रिबन. आइए आपको रिबन को कस्टमाइज करने का तरीका बताते हैं, जिसमें आप अपनी मर्जी की कमांड्स को ग्रुप कर सकते हैं। इसके अलावा आप पहले से मौजूद डिफ़ॉल्ट रिबन को भी अपनी मर्जी के मुताबिक कस्टमाइज्ड कर सकते हैं।
रिबन पर राइट क्लिक करें।
कस्टमाइज द रिबन पर क्लिक करें।
आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा।
इस डायलॉग बॉक्स में न्यू टैब के बटन को क्लिक करें।
न्यू टैब पर क्लिक करें, एक नया टैब बन जाएगा जिसके अंदर नया ग्रुप भी होगा।
इस बात को यकीनी बनाएं कि न्यू ग्रुप की ऑप्शन सिलेक्टेड है।
अब इस लिस्ट के बाएं जानिब कोई एक कमांड सिलेक्ट करें और फिर ऐड की ऑप्शन पर क्लिक करें। आप कमांड्स को बराह रास्त ड्रैग करके भी इस ग्रुप में ऐड कर सकते हैं।
जब आप रिबन में कमांड्स को ऐड कर लें तो ओके का बटन क्लिक करें।
याद रखें, अगर आपको अपनी मर्जी की कमांड न मिल रही हो तो चूज कमांड्स फ्रॉम वाली ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्लिक करके ऑल कमांड्स की ऑप्शन को मुंतखब करें।
To minimize and maximize the ribbon. Microsoft Excel 2010 में रिबन को इस तरह डिज़ाइन किया गया है ताकि ये यूज़र की टास्क के लिए रिस्पॉन्सिव या डायनामिक हो, यानी ये स्क्रीन की रेजोल्यूशन के हिसाब से मिनिमाइज या मैक्सिमाइज किया जा सके।
रिबन के ऊपर इंतहाई दाएं जानिब इस एरो को क्लिक करें, रिबन मिनिमाइज हो जाएगा।
अब रिबन को मैक्सिमाइज करने के लिए इसी एरो को दोबारा क्लिक करें। जब रिबन मिनिमाइज हो तो आप टैब के ऊपर क्लिक करके रिबन को शो करवा सकते हैं और जब आप इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे होंगे तो ये खुद ब खुद गायब हो जाएगा।
इसके अलावा आप रिबन पर राइट क्लिक करके भी रिबन को मिनिमाइज कर सकते हैं और इसको मैक्सिमाइज करने के लिए इसी एरो पर क्लिक करना होगा।
The quick access toolbar. Ribbon के बिल्कुल ऊपर क्विक एक्सेस टूलबार होती है। इस क्विक एक्सेस टूलबार में कॉमन कमांड्स होती हैं जिनको आप किसी भी टैब में रहते हुए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
इस टूल बार में पहले से सेव, अनडू और रिपीट की कमांड्स मौजूद होती हैं, लेकिन आप इसमें अपनी आसानी के लिए अपनी मर्जी की कमांड्स को ऐड कर सकते हैं।
To add commands to the quick access toolbar, quick access toolbar के दाएं जानिब ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें।
अब इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से इन कमांड्स को सिलेक्ट करें जिन्हें आपने क्विक एक्सेस टूल बार में शामिल करना है।
मज़ीद कमांड्स के लिए मोर कमांड्स की ऑप्शन को सिलेक्ट करें।
Back stage view. Microsoft Excel में बैक स्टेज व्यू आपको सेविंग, ओपनिंग, फाइल प्रिंटिंग और शेयरिंग की मुख्तलिफ ऑप्शंस देता है।
ये back stage view Microsoft Excel 2007 के माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन और एक्सेल के पुराने वर्जन्स की फाइल मेन्यू की तरह है। ताहम ये सिर्फ एक मेन्यू के बजाय फुल पेज व्यू है जो हमें काम के दौरान आसानी मुहैया करता है।
To get to back stage view, file tab पर क्लिक करें। आप इन बाएं जानिब वाली कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं।
इन ऑप्शंस में आपको save, save as, open, close, info, recent, new, print, save and send और हेल्प की ऑप्शंस आपको नजर आएंगी। आइए इन कमांड्स को देखते हैं।
सेव, इस कमांड से आप अपने डॉक्यूमेंट या वर्कबुक को सेव कर सकते हैं।
सेव एज, इस ऑप्शन से आप अपनी वर्कबुक को नई लोकेशन, नए नाम और एक्सेल के किसी और वर्जन, जिसे कंपैटिबिलिटी व्यू कहते हैं, में सेव कर सकते हैं।
ओपन, पहले से सेव्ड या बनी हुई एक्सेल वर्कबुक को खोलने के लिए।
क्लोज, वर्कबुक को बंद करने के लिए।
इन्फो, इन्फो की ऑप्शन से आप अपनी वर्कबुक जिसमें काम कर रहे हों की Information ले सकते हैं और इसके साथ अपनी वर्कबुक की सिक्योरिटी सेटिंग्स भी कर सकते हैं, मसलन परमिशंस, शेयरिंग और वर्जन मैनेजमेंट वगैरह।
रीसेंट, इस ऑप्शन के जरिए आप हाल ही में क्रिएट की गई फाइल्स को खोल सकते हैं।
न्यू, यहां से आप नई वर्कबुक बना सकते हैं।
प्रिंट, इस ऑप्शन से आप अपनी वर्कबुक को प्रिंट करते हैं।
सेव एंड सेंड, वर्कबुक को सेव करके ईमेल या वेबसाइट पर सेंड कर सकते हैं।
हेल्प, यहाँ से आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की मदद या हेल्प ले सकते हैं।
ऑप्शंस, एक्सेल में मुख्तलिफ ऑपरेशंस और इंटरफेस की सेटिंग्स को देखने या तब्दील करने के लिए।
एग्जिट्स, एग्जिट से आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को बंद करते हैं।
अपने डॉक्यूमेंट में वापस जाने के लिए दोबारा रिबन पर मौजूद किसी भी टैब पर क्लिक करें।
Creating and opening workbook.
To create a new blank workbook, नई ब्लैंक वर्कबुक बनाने के लिए
File tab को क्लिक करें। ये आपको बैक स्टेज व्यू में ले जाएगा।
न्यू को सिलेक्ट करें।
पहले से दस्तयाब टेम्पलेट्स में से ब्लैंक वर्कबुक को सिलेक्ट करें। ये ऑप्शन पहले से हाईलाइटेड होगी।
क्रिएट पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक्सेल विंडो में ब्लैंक वर्कबुक खुल जाएगी।
To open an existing workbook. आइए अब देखते हैं कि पहले से बनी हुई वर्कबुक को किस तरह ओपन करते हैं।
फाइल टैब पर क्लिक करें। यह आपको बैक स्टेज व्यू में ले जाएगा।
ओपन को सिलेक्ट करें। एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
अब जो वर्कबुक आपने ओपन करनी है उसे सिलेक्ट करें और ओपन पर क्लिक करें।
अगर आपने हालिया बनाई हुई वर्कबुक को ओपन करना हो तो उसे रिसेंट वाले फाइल टैब से ओपन करें, न कि ओपन वाली ऑप्शन से।
कंपैटिबिलिटी मोड। बाज़ औक़ात आपको ऐसी वर्कबुक पर काम करना पड़ सकता है जो एक्सेल की पुरानी वर्जन्स में बनी हो, मसलन एक्सेल 2003 या एक्सेल 2000 वगैरह।
इस किस्म की वर्कबुक सिर्फ कंपैटिबिलिटी मोड में ओपन हो सकती है।
कंपैटिबिलिटी मोड असल में तमाम नए और एडवांस्ड फीचर्स को डिसेबल कर देता है और उन बेसिक फीचर्स को एनेबल कर देता है जो सिर्फ किसी वर्कबुक को बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।
मिसाल के तौर पर अगर आप कोई ऐसी वर्कबुक खोलें जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2003 में बनी हुई हो तो आप सिर्फ वही टैब्स और कमांड्स इस्तेमाल कर सकते हैं जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2003 में हैं।
ये देखें, हमने एक वर्कबुक को कंपैटिबिलिटी मोड में खोला हुआ है। आप देख सकते हैं कि इंसर्ट टैब में मौजूद स्पार्क लाइन और स्लाइसर की ऑप्शंस डिसेबल हो गई हैं और सिर्फ 2003 वाली ऑप्शंस दस्तयाब हैं।
इस कंपैटिबिलिटी मोड से निकलने के लिए ज़रूरी है कि आप वर्कबुक को मौजूदा वर्जन में सेव करें, क्योंकि अगर आप ऐसी एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं जहां बाकी लोग पुराने वर्जन में काम करते हैं तो ये सबसे बेहतर है कि आप वर्कबुक को कंपैटिबिलिटी मोड में रहने दें ताकि इस वर्कबुक की फाइल एक्सटेंशन तब्दील ना हो और ये वर्कबुक तमाम लोग आसानी से एक्सेस कर सकें।
To convert an Excel workbook. अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 के तमाम फीचर्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप अपनी वर्कबुक को माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 के फाइल फॉर्मेट डॉट XLSX में कन्वर्ट कर सकते हैं।
फाइल टैब पर क्लिक करें और बैक स्टेज व्यू को एक्सेस करें।
कन्वर्ट कमांड को ढूंढें और सिलेक्ट करें।
आपके सामने सेव एज का डायलॉग बॉक्स जाहिर होगा। लोकेशन को सिलेक्ट करें जहां आपने अपनी फाइल सेव करनी है। फाइल का नाम दें और सेव को क्लिक कर दें।
आपकी वर्कबुक नई फाइल टाइप के साथ सेव हो जाएगी।
सेल बेसिक्स।
अब आपको जानने की ज़रूरत है कि आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 में सेल पर कैसे काम कर सकते हैं ताकि आप एक्सेल में काम करते हुए मुख्तलिफ मैथमेटिकल ऑपरेशंस जैसे कैलकुलेट, एनालाइज और ऑर्गेनाइज वगैरह परफॉर्म कर सकें।
इस लेसन में आप सीखेंगे कि सेल्स को सिलेक्ट कैसे करते हैं,
इन सेल्स में कंटेंट या मवाद कैसे इंसर्ट करना है,
सेल को डिलीट करना,
सेल को कट, कॉपी, पेस्ट करना,
सेल्स को ड्रैग या ड्रॉप करना।
फिल हैंडल्स की मदद से सेल्स को फिल करना।
Introduction to cells and cell content. Cells Microsoft Excel की वर्कशीट की बुनियादी इकाई हैं।
सेल्स में आप टेक्स्ट, फॉर्मेटिंग, एट्रीब्यूट्स, फार्मूलाज और फंक्शंस को डाटा के तौर पर इंसर्ट कर सकते हैं।
वर्कशीट में मौजूद इन मुस्ततील नुमा या रेक्टेंगुलर बॉक्सेस को सेल कहा जाता है। रो और कॉलम के इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर सेल बनता है।
हर सेल का नाम और एड्रेस होता है जहां कॉलम और रो इंटरसेक्ट करते हैं। इस पॉइंट का जो एड्रेस बनता है वही इस सेल का नाम होता है।
सेल का एड्रेस यहाँ ऊपर नेम बॉक्स में जाहिर होता है। ये देखें, C5 cell इस वक्त सिलेक्टेड है।
आप एक वक्त में एक से ज्यादा सेल्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं। दो या दो से ज्यादा सेल्स का ग्रुप सेल रेंज कहलाता है।
जब आप एक से जायद सेल्स का एड्रेस देना चाहते हो तो आपको ये सेल रेंज मदद करेगी, जिसके जरिए आप एक से जायद सेल्स का एड्रेस दे सकते हैं।
इस तरीके में आप सेल रेंज के पहले और आखिरी सेल का रेफरेंस देते हैं और इसको कॉलन की मदद से सेपरेट करते हैं।
मिसाल के तौर पर एक सेल रेंज है जिसमें A1, A2, A3, A4 और A5 sales हैं, तो इस सेल रेंज का एड्रेस होगा A1 colon A5, यानी इसको नेम बॉक्स में A1 colon A5 की शक्ल में लिखा जाएगा।
To select a cell, cell पर क्लिक करें। जब आप किसी भी सेल पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके गिर्द एक ब्लैक कलर का बॉर्डर बन जाता है और इसके साथ साथ कॉलम हेडिंग और रो हेडिंग भी हाईलाइटेड हो जाती है।
माउस बटन को छोड़ें, सेल सिलेक्टेड ही रहेगा जब तक आप किसी और सेल को सिलेक्ट न कर लें।
आप वर्कशीट में सेल्स को सेलेक्ट करते हुए कीबोर्ड की एरो कीज के साथ भी नेविगेट कर सकते हैं।
टू सिलेक्ट मल्टीपल सेल्स, किसी भी सेल पर क्लिक करके सिलेक्ट करें। अब माउस को क्लिक करते हुए ड्रैग करें।
आप देखेंगे कि जहां-जहां से माउस ड्रैग करते हुए आगे जा रहा है वो तमाम सेल्स सेलेक्ट होते चले जा रही हैं।
अब माउस को छोड़ें। ये देखें, सिलेक्टेड सेल अब भी सिलेक्टेड हैं जब तक आप इस वर्कशीट में किसी और सेल पर क्लिक न करें।
सेल कंटेंट। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हर सेल का अपना डेटा, टेक्स्ट, फॉर्मेटिंग, फार्मूला और फंक्शन होता है।
टेक्स्ट। सेल्स के अंदर टेक्स्ट, लेटर्स, नंबर और डेट को लिखा जाता है।
फॉर्मेटिंग एट्रीब्यूट्स। सेल का अपना फॉर्मेटिंग स्टाइल हो सकता है जिससे आप इस सेल के टेक्स्ट, नंबर्स और डेट्स को अलहदा-अलहदा फॉर्मेट करके डिस्प्ले कर सकते हैं।
मिसाल के तौर पर डेट्स को मंथ स्लैश डे स्लैश ईयर या मंथ स्लैश डे स्लैश ईयर के फॉर्मेट में डिस्प्ले किया जा सकता है।
कमेंट्स। सेल्स के साथ आप कमेंट्स का इजाफा भी कर सकते हैं जिनमें आप अपने लिए या किसी रीडर के लिए रेफरेंस देते हैं कि इस डेटा का क्या मकसद है, जिससे रिव्यू करने में आसानी होती है।
Formulas and functions. Cell values को कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूलाज और फंक्शंस की ज़रूरत पड़ती है। मिसाल के तौर पर sum bracket begins cell one comma cell two bracket closed एक फॉर्मूला है जो कि एक से जायद सेल्स के डाटा को ऐड कर सकता है।
टू इंसर्ट कंटेंट, सेल को सेलेक्ट करें। अब अपने कीबोर्ड की मदद से इस सेल में डेटा डालें। आप देखेंगे कि सेल में कंटेंट लिखा जा रहा है। इसके साथ-साथ ऊपर फार्मूला बार में भी यही कंटेंट लिखा जा रहा है।
आप इस कंटेंट को फॉर्मूला बार में चेंज भी कर सकते हैं और ये इसी तरह ऑटोमेटिकली सेल में भी चेंज हो जाएगा।
To delete content within cells. Jin sales में से कंटेंट आप डिलीट करना चाहते हैं उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में एडिटिंग के ग्रुप में क्लियर की ऑप्शन पर क्लिक करें। आपके सामने ये सब मेन्यू खुल जाएगा। इस मेन्यू में से क्लियर कंटेंट की ऑप्शन पर क्लिक करें।
आप यही काम करने के लिए अपने कीबोर्ड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस मकसद के लिए एक सेल में से कंटेंट डिलीट करने के लिए बैक स्पेस की और एक से ज़ायद सेल से कंटेंट क्लियर करना चाहते हैं तो कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करें।
टू डिलीट सेल्स, ये तो था सेल्स से कंटेंट डिलीट करने का तरीका। अब हम आपको सेल डिलीट करने का तरीका बताते हैं।
जिन सेल्स को डिलीट करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में सेल्स के ग्रुप में जाएं और डिलीट की ऑप्शन को क्लिक करें।
यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि सेल से कंटेंट डिलीट करना और सेल को डिलीट करना, इन दोनों में बहुत फ़र्क है।
अगर आप सेल से कंटेंट डिलीट करते हैं तो सेल वर्कशीट में मौजूद रहता है, लेकिन अगर आप सेल को ही डिलीट कर दें तो सेल वर्कशीट से डिलीट हो जाएगा, लेकिन इससे नीचे वाले सेल इसकी जगह खुद ब खुद ले लेंगे।
To copy and paste cell content. Jin cell को कॉपी करना हो उनको सिलेक्ट करें और होम टैब में कॉपी कमांड को तलाश करें।
कॉपी कमांड को क्लिक करें। ये देखें सेल्स के बॉर्डर की अपीयरेंस या शक्ल तब्दील हो गई है।
अब जहां और जिन सेल्स में आपने ये कंटेंट पेस्ट करना हो उनको क्लिक करें।
पेस्ट कमांड क्लिक करें। ये देखें कॉपी किया हुआ कंटेंट पेस्ट हो गया।
To cut and paste cell content. Jin cell को कट करना हो उनको सिलेक्ट करें।
कट कमांड पर क्लिक करें जो आपको होम टैब में क्लिपबोर्ड के ग्रुप में नजर आ रही है।
जहां कंटेंट पेस्ट करना हो उस सेल पर क्लिक करें।
पेस्ट कमांड पर क्लिक करें। आपका डाटा या कंटेंट ओरिजिनल सेल से रिमूव होकर नई जगह नए सेल्स में पेस्ट हो जाएगा।
To access more paste options. Microsoft Excel में आपके पास पेस्ट कमांड की चंद ऑप्शंस मज़ीद भी हैं जो आपको इस पेस्ट कमांड के नीचे ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करने से मिलेंगी।
ये ऑप्शंस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के उन एडवांस्ड यूजर्स के लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं जिन्हें ऐसी वर्कशीट्स में काम करना होता है जिनमें फॉर्मूलाज एंड फॉर्मेटिंग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो।
हमारे पास पेस्ट कमांड की मजीद ये ऑप्शंस नजर आती हैं।
Paste,
Paste formulas,
paste formulas and number formatting,
keep source formatting,
no borders,
keep source column width,
transpose,
values and number formatting,
values and source formatting,
formatting,
paste link, linked picture.
picture, paste special.
To access formatting commands by right-clicking, जिन सेल्स को फॉर्मेट करना हो उनको सिलेक्ट करें।
इन सेलेक्टेड सेल्स पर राइट क्लिक करें। एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा जिसे आपको फॉर्मेटिंग की मुख्तलिफ ऑप्शंस मिल जाएंगी।
To drag and drop cells, जिन सेल्स को मूव करना हो उनको सिलेक्ट करें।
अपने माउस को इन सेलेक्टेड सेल्स के बॉर्डर के किसी भी एज पर रखें।
ये देखें, इसकी शक्ल कुछ यूं हो गई है, यानी वाइट प्लस साइन की बजाय ये अब फोर हेडेड एरोज की सूरत में तब्दील हो गया है।
अब इन सेलेक्टेड सेल्स को क्लिक करें और नई जगह ड्रैग कर दें।
माउस को छोड़ें, आप देखेंगे कि ये सिलेक्टेड सेल्स नई जगह ड्रॉप हो गए हैं।
To use the fill handle to fill cells. Jin sales या कंटेंट को इस मकसद के लिए इस्तेमाल करना हो उनको सिलेक्ट करें। आप सेल कंटेंट को उमूदन और उफ़क़ी यानी वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली फिल कर सकते हैं।
माउस को फिल हैंडल्स पर पोजीशन करें, क्लिक नहीं करना। ये देखें, माउस पॉइंटर की शक्ल कुछ इस तरह हो जाएगी, यानी वाइट क्रॉस से अब प्लस या जमा की शक्ल का हो गया है।
इस फिल हैंडल को क्लिक और ड्रैग करें यहाँ तक कि तमाम सेल्स जिनको आप फिल करना चाहते हैं वो हाईलाइटेड हो जाएं।
माउस रिलीज करें और ये आपके सेल्स फिल हो गए। Working with columns, rows and cells. By default, एक नई वर्कबुक में हर रो और कॉलम की एक मखसूस लंबाई और चौड़ाई होती है।
आप हर कॉलम और रो की हाइट, विड्थ को अपनी ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ तरीक़ों से तब्दील कर सकते हैं।
To modify column width, mouse pointer को कॉलम लाइन पर लेकर जाएं जो आपको कॉलम हेडिंग पर मिलेगी।
आप देखेंगे कि कॉलम लाइन पर माउस पॉइंटर ले जाते ही उसकी शक्ल वाइट क्रॉस से डबल एरो जैसी हो जाएगी।
अब माउस क्लिक करें और कॉलम लाइन को ड्रैग करते हुए बाएं तरफ लेकर जाएं। ये देखें कॉलम की चौड़ाई या विड्थ बढ़ रही है। अगर आपको किसी सेल में पाउंड साइंस नजर आए तो समझ जाएं कि इस सेल में डाटा ज्यादा है और सेल की विड्थ या चौड़ाई कम है।
जब आप इस सेल या कॉलम को बताए गए तरीके के मुताबिक चेंज करेंगे तो आपको इन पाउंड साइन की जगह डाटा या कंटेंट नजर आना शुरू हो जाएगा।
To set column width with a specific measurement, Jin columns को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में फॉर्मेट कमांड पर क्लिक करें। फॉर्मेट ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा।
कॉलम विड्थ को सिलेक्ट करें।
कॉलम विड्थ डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। इसमें मखसूस पैमाइश लिखें।
ओके का बटन क्लिक करें। आप देखेंगे कि वर्कशीट के तमाम सेल्स की विड्थ चेंज हो जाएगी। फॉर्मेट ड्रॉप डाउन मेन्यू से ऑटो कॉलम विड्थ की ऑप्शन को सिलेक्ट करें। वर्कशीट के तमाम सेल्स की विड्थ खुद ब खुद ऑटो एडजस्ट हो जाएगी और तमाम टेक्स्ट कंटेंट खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएगा।
टू इंसर्ट रोज, जिस रो से नीचे नई रो इंसर्ट करनी हो उसे सेलेक्ट करें।
सिलेक्शन के लिए लेफ्ट नंबर पर क्लिक करें।
होम टैब से इंसर्ट कमांड पर क्लिक करें।
आपकी वर्कशीट में नई रो का इजाफा हो जाएगा।
जब आप एक्सेल शीट में नई रो, कॉलम या सेल्स का इजाफा करते हैं तो आपको नए इंसर्टेड सेल्स के साथ इंसर्ट ऑप्शन बटन नजर आएगा।
इस बटन के जरिए आप मुंतखब कर सकते हैं कि आपने इन नए सेल्स, रोज या कॉलम्स को कैसे फॉर्मेट करना है।
फॉर्मेटिंग के मजीद ऑप्शंस तक रसाई के लिए इस इंसर्ट ऑप्शन बटन पर माउस लेकर जाएं और उस पर बने ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें।
टू इंसर्ट कॉलम्स, जिस कॉलम के आगे या पहले आपने नया कॉलम ऐड करना हो उसको सिलेक्ट करें।
मिसाल के तौर पर अगर आपने ए और बी के दरमियान कॉलम ऐड करना हो तो कॉलम बी को सिलेक्ट करेंगे।
होम टैब पर इंसर्ट कमांड पर क्लिक करें।
ये देखें, आपकी वर्कशीट में एक नया कॉलम ऐड हो गया है।
बाय डिफॉल्ट जो नया कॉलम ऐड होता है इसकी फॉर्मेटिंग इसके लेफ्ट या बाएं जानिब वाले कॉलम की तरह ही होती है।
लेकिन फॉर्मेटिंग की मजीद ऑप्शंस के लिए माउस को इंसर्ट ऑप्शंस बटन पर हॉवर करके उसके ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें।
जब आप रोज या कॉलम्स का इजाफा करते हैं तो इस बात को यकीनी बनाएं कि उससे अगली रो या कॉलम की हेडिंग सिलेक्ट हो ताकि उस रो या कॉलम में तमाम सेल्स सिलेक्टेड हों।
क्योंकि अगर आप किसी रो या कॉलम में एक सेल को सिलेक्ट करेंगे तो उसके नतीजे में सिर्फ एक सेल ही इंसर्ट होगा।
टू डिलीट रोज, जिन रोज को डिलीट करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब से डिलीट कमांड पर क्लिक करें।
ये देखिए, वर्कशीट से सिलेक्टेड रोज डिलीट हो गई हैं।
टू डिलीट कॉलम्स, जिन कॉलम्स को डिलीट करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब से डिलीट कमांड पर क्लिक करें।
आपकी वर्कशीट से सिलेक्टेड कॉलम डिलीट हो गए हैं।
Wrapping text and merging cells. बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि सेल्स में डाटा या कंटेंट इतना ज़्यादा होता है कि हम उसे ठीक तरह से रीड नहीं कर पा रहे होते, तो हमें टेक्स्ट रैपिंग की ज़रूरत पड़ती है।
टेक्स्ट रैप आपके कंटेंट को सेल में मल्टी लाइंस की सूरत में अरेंज कर देता है, यानी एक सेल का सारा कंटेंट आसानी से रीडेबल हो जाता है।
टू रैप टेक्स्ट, जिन सेल्स को रैप करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब से रैप टेक्स्ट की कमांड को मुंतखब करें।
आप देखेंगे कि इन सेल्स में मौजूद कंटेंट रैप हो गया है और अब हम इसे आसानी से रीड कर सकते हैं।
अगर आप टेक्स्ट रैपिंग को ख़त्म करना चाहते हैं तो इसी कमांड रैपिंग को री-क्लिक करें। आपका टेक्स्ट अनरैप हो जाएगा।
To merge cells using the merge and center command, Jin sales को मर्ज करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब से मर्ज एंड सेंटर कमांड पर क्लिक करें।
मुंतखब शुदा सेल्स मर्ज हो जाएंगे और उनमें टेक्स्ट भी सेंटर्ड हो जाएगा।
अगर आप मर्जिंग नहीं चाहते तो मर्ज एंड सेंटर को री-क्लिक करें। मर्ज शुदा सेल्स दोबारा अपनी पहली वाली पोजीशन में आ जाएंगे।
To access more merge options, अब हम होम टैब पर मर्ज एंड सेंटर कमांड के ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करके मर्जिंग की मजीद ऑप्शंस को देखते हैं।
इस ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करने से एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा जिसमें आपको ये ऑप्शंस मिलेंगी।
मर्ज एंड सेंटर, ये सिलेक्टेड सेल्स को मर्ज करके एक ही सेल बना देता है।
मर्ज अक्रॉस सिलेक्टेड सेल्स की हर रो को मर्ज करके एक बड़ा सेल बना देता है। ये उस वक्त बहुत मुफीद होता है जब एक से ज़्यादा रोज को मर्ज करना चाहें।
मर्ज सेल्स सिलेक्टेड सेल्स को मर्ज करके एक सेल बना देता है।
अनमर्ज सेल्स मुंतखब करदा या सिलेक्टेड सेल्स को अनमर्ज कर देता है।
फॉर्मेटिंग सेल्स याद रखें कि ऐसी स्प्रेडशीट्स जो फॉर्मेटेड ना हो, उन्हें रीड करने या पढ़ने में बहुत दुश्वारी होती है और ये एक रीडर के जहन पर बहुत बुरा असर डालती है।
फॉर्मेटेड टेक्स्ट और फॉर्मेटेड सेल्स एक स्प्रेडशीट की विजिबिलिटी को एनहेंस करते हैं। ऑब्जेक्टिव्स इस लेसन में आप सीख सकेंगे कि
टेक्स्ट और सेल्स का रंग और स्टाइल किस तरह तब्दील किया जाता है।
टेक्स्ट को अलाइन कैसे करते हैं।
नंबर और डेट्स पर स्पेशल फॉर्मेटिंग किस तरह अप्लाई करते हैं।
फॉर्मेटिंग टेक्स्ट रिबन में आपको टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के हवाले से फॉन्ट, अलाइनमेंट, स्टाइल वगैरह की कमांड्स मिलेंगी।
फॉन्ट की कमांड से आप स्टाइल, साइज और कलर को चेंज कर सकते हैं।
अलाइनमेंट कमांड से आप ये तयन करते हैं कि हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली सेल्स में टेक्स्ट किस तरह से जाहिर किया जाएगा।
नंबर कमांड्स से आप नंबर और डेट्स की डिस्प्ले सेटिंग चेंज कर सकते हैं।
टू चेंज द फॉन्ट जिन सेल्स को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में फॉन्ट स्टाइल्स के ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें तो फॉन्ट ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा।
माउस को मुख्तलिफ फॉन्ट्स पर हॉवर करके अपनी पसंद और ज़रूरत के मुताबिक फॉन्ट स्टाइल को मुंतखब करें।
To change the font size Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। ये font size drop down menu खुल गया।
मुख्तलिफ फॉन्ट साइजेस पर माउस हॉवर करके अपनी मर्जी और ज़रूरत के मुताबिक फॉन्ट साइज सेट करें।
जब आप माउस हॉवर करते हैं तो फॉन्ट साइज का लाइव प्रीव्यू आपकी वर्कशीट में नजर आ रहा होता है, जिसे देखते हुए आप फॉन्ट साइज का इंतखाब आसानी से कर सकते हैं।
फॉन्ट साइज का इंतखाब करके क्लिक करें। आप फॉन्ट साइज को ग्रो फॉन्ट और श्रिंक फॉन्ट कमांड से भी कम या ज्यादा कर सकते हैं।
To use the bold, italic and underline commands, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
अब होम टैब में फॉन्ट्स ग्रुप से बोल्ड, इटैलिक या अंडरलाइन कमांड्स को क्लिक करें।
To add a border, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब के अंदर फॉन्ट्स ग्रुप में यहाँ बॉर्डर्स कमांड के ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। बॉर्डर ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा।
यहाँ से अपनी मर्जी का बॉर्डर स्टाइल मुंतखब करें।
आप बॉर्डर का style, line colour, line style भी अपनी मर्जी का सेट कर सकते हैं।
इसके लिए आप ड्रॉ बॉर्डर्स की कमांड से अपनी मर्जी का बॉर्डर ड्रॉ करें और बॉर्डर लाइन स्टाइल वगैरह अपनी ज़रूरत के मुताबिक सेट करें।
To change font colour, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब के अंदर फॉन्ट कलर के ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। फॉन्ट कलर मेन्यू खुल जाएगा।
माउस को मुख्तलिफ फॉन्ट कलर्स पर हॉवर करके अपनी पसंद और ज़रूरत के मुताबिक फॉन्ट कलर को मुंतखब करें।
फॉन्ट कलर मेन्यू से आप मोर कलर्स की ऑप्शन पर क्लिक करके मज़ीद कलर्स को मुंतखब कर सकते हैं।
To add a fill colour, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब के अंदर फॉन्ट्स ग्रुप में फिल कलर कमांड के ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। फिल कलर मेन्यू खुल जाएगा।
मुख्तलिफ फिल कलर्स पर माउस हॉवर करके अपनी मर्जी और ज़रूरत के मुताबिक फिल कलर सेट करें।
जब आप माउस हॉवर करते हैं तो फिल कलर का लाइव प्रीव्यू आपकी वर्कशीट में नजर आ रहा होता है, जिसे देखते हुए आप अपनी मर्जी के फिल कलर का इंतखाब आसानी से कर सकते हैं।
To change horizontal text alignment, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में मौजूद अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर आपको ये तीन ऑप्शंस नजर आएंगी।
Align text left, align text left से सेल में मौजूद डाटा लेफ्ट अलाइन हो जाता है।
सेंटर, इस कमांड से सेल में मौजूद डाटा या कंटेंट सेल के दरमियान या सेंटर में अलाइन हो जाता है।
अलाइन टेक्स्ट राइट, इससे सेल का डाटा दाएं या राइट साइड पर अलाइन हो जाता है।
To change vertical text alignment, Jin sales को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
अलाइनमेंट ग्रुप में आपके पास तीन ऑप्शंस हैं।
टॉप अलाइन, इस ऑप्शन से सेल में लिखा कंटेंट सेल के टॉप पर अलाइन हो जाता है।
मिडल अलाइन, मिडल अलाइन से सेल डाटा मिडल में अलाइंड हो जाता है।
इससे सेल में लिखा गया टेक्स्ट या डाटा सेल के नीचे अलाइंड हो जाता है।
बाय डिफॉल्ट किसी भी वर्कशीट में नंबर्स सेल्स में बॉटम राइट अलाइंड होते हैं, जबकि टेक्स्ट या अल्फाज सेल में बॉटम लेफ्ट अलाइंड होते हैं।
Formatting numbers and dates. Microsoft Excel का सबसे बड़ा फीचर ये है कि आप इसमें नंबर और डेट्स को कई मुख्तलिफ तरीक़ों से फॉर्मेट कर सकते हैं।
मिसाल के तौर पर आप नंबर को करेंसी सिंबल्स, डेसिमल या परसेंट सिंबल्स के हिसाब से फॉर्मेट कर सकते हैं।
To format numbers and dates, जिन सेल्स को मॉडिफाई करना हो उनको सिलेक्ट करें।
होम टैब में नंबर फॉर्मेट कमांड्स ग्रुप में इस ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें।
इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से अपनी मर्जी का नंबर फॉर्मेट मुंतखब करें।
कुछ नंबर फॉर्मेट्स के लिए आपको इंक्रीज डेसिमल या डिक्रीज डेसिमल की कमांड्स को सिलेक्ट करना होता है। ये कमांड्स आपको नंबर फॉर्मेट में यहां मिलेंगी।
अब हम आपको नंबर फॉर्मेट के ड्रॉप डाउन लिस्ट में नजर आने वाली ऑप्शंस के बारे में तफसील से बताते हैं।
जनरल बाय डिफॉल्ट वर्कशीट का हर सेल इसी जनरल फॉर्मेट सेटिंग पर सेट होता है, यानी जब आप किसी भी सेल में डाटा इंसर्ट करते हैं तो एक्सेल बाय डिफॉल्ट इस इनपुट को जनरल फॉर्मेटिंग में लिखता है। नंबर इस फॉर्मेट में नंबर्स डेसिमल की सूरत में लिखे जाते हैं।
मिसाल के तौर पर आपने सेल फॉर्मेट अगर नंबर पर सेट किया हुआ हो और आप किसी सेल में 4 लिखें तो एक्सेल इसको खुद ब खुद बदल कर 4.00 लिख देगा।
करेंसी करेंसी फॉर्मेट में नंबर को करेंसी के तौर पर एज्यूम किया जाता है
और आप कोई भी नंबर जब किसी सेल में एंटर करेंगे तो एक्सेल इसको करेंसी के तौर पर लिखेगा।
मिसाल के तौर पर अगर आपने नंबर फॉर्मेटिंग करेंसी पर सेट की हो और किसी सेल में चार लिखें तो एक्सेल इसको करेंसी के फॉर्मेट में कुछ यूं लिख देगा।
अकाउंटिंग इस फॉर्मेट में भी वैल्यूज को करेंसी की शक्ल में ही लिखा जाता है,
लेकिन इसमें फर्क यह है कि करेंसी सिंबल और डेसिमल्स को खास तौर पर राइट और लेफ्ट अलाइन किया जाता है। ये फॉर्मेटिंग लंबी अकाउंटिंग लिस्ट को पढ़ने में मददगार होता है।
शॉर्ट डेट।
ये फॉर्मेट कुछ इस तरह का होता है। मिसाल के तौर पर अगस्त 8, 2014 को यूं लिखा जाएगा 8 slash eight slash two thousand fourteen.
Long date. Long date format में डेट्स को पूरी तफसील से लिखा जाता है, जैसे weekdays, comma, month, comma, years, DD, comma, M, comma, Y Y Y Y. Time. इस फॉर्मेट में टाइम को यूं लिखा जाता है hours colon minutes colon seconds, H H colon M M colon S S और ए एम या P M notes. Percentage. Percentage format में डाटा को परसेंट साइन के साथ लिखा जाता है। मिसाल के तौर पर अगर आप 0.75 लिखते हैं तो परसेंटेज फॉर्मेट इसको 75.00 परसेंट की शक्ल में लिखेगा।
फ्रैक्शन। इस फॉर्मेट में डाटा को फॉरवर्ड स्लैश के साथ लिखा जाता है।
मिसाल के तौर पर अगर आपने फ्रैक्शन फॉर्मेट सेट किया हुआ है और एक सेल में एक बटा चार एंटर करते हैं तो वो एज it is यानी उसी तरह लिखा जाएगा, लेकिन अगर आपकी फॉर्मेट सेटिंग जनरल हो तो एक्सेल इसको डेट समझेगा और इस फिगर को बदलकर 4 जनवरी लिख देगा।
साइंटिफिक। इस फॉर्मेट में नंबर्स को साइंटिफिक नोटेशंस में लिखा जाता है।
मिसाल के तौर पर अगर आप एक सेल में एक लाख चालीस हजार लिखें तो आपको इसके नतीजे में एक आशारिया चार सिफर ई जमा सिफर पाँच लिखा नजर आएगा।
बाय डिफॉल्ट एक्सेल किसी भी वैल्यू को जो अददी निज़ाम में बहुत बड़ी हो उसको साइंटिफिक नोटेशन में लिख देता है।
टेक्स्ट। इस फॉर्मेट में नंबर्स को टेक्स्ट के तौर पर ट्रीट किया जाता है, यानी आप जो वैल्यू या फिगर किसी सेल में लिखेंगे एक्सेल इसमें कोई तब्दीली नहीं करेगा और वो वैल्यू जूं की तूं लिखी जाएगी। बाय डिफॉल्ट एक्सेल इसी फॉर्मेट पर सेट होता है।
मोर नंबर फॉर्मेट्स। ये ऑप्शन आपको number format drop down list में सबसे आखिर में लिखी मिलेगी। इस ऑप्शन के ज़रिए आप नंबर फॉर्मेट को कस्टमाइज्ड कर सकते हैं।
मिसाल के तौर पर आप यूएस डॉलर साइन को किसी और करेंसी या पीकेआर में तब्दील कर सकते हैं। इसी तरह आप डेसिमल प्लेसेस को भी चेंज कर सकते हैं।